जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं class 10th का आपका सोशल साइंस का हिस्ट्री बुक है ना, उसका सेकेंड चैप्टर। चैप्टर का नाम है आपका समाजवाद एवं साम्यवाद, ठीक है, समाजवाद एवं साम्यवाद। तो इसमें जितने भी objective question आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे उन सभी का मैं आंसर लेकर आ गया हूँ, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो जर्मनी में हुआ था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो नवंबर 1917, ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, समाजवादी साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? तो आपको पता होगा रूस में हुआ था। यहाँ पर रूस लिखा गया है, रूस होगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, दास कैपिटल, दास कैपिटल का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? यहाँ पे हुआ था होगा, ठीक है ना, किस वर्ष हुआ था? तो ये होगा इसका आंसर अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में किस पुस्तक की रचना की जिसे समाजवादियों का बाइबिल कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा दास कैपिटल ने। किसने? तो दास कैपिटल। कौन सा बुक था? दास कैपिटल। अगला क्वेश्चन है, तो वार एंड पीस किसकी रचना है? तो ये है आपका दोस्तों टॉलस्टॉय ने। तो टॉलस्टॉय ने वार एंड पीस की रचना की थी बुक का। अगला क्वेश्चन है, समाजवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन थे? तो ये हैं कार्ल कार्ल मार्क्स। ये भी समाजवादी घोषणा पत्र के लेखक हैं कार्ल मार्क्स। अगला क्वेश्चन है, ब्रेस्टली, ब्रेस्टलिटोवस्क की संधि किन देशों के बीच हुई थी? तो रूस और जर्मनी के बीच हुई थी। अगला क्वेश्चन, रूस में जार का अर्थ क्या होता है? तो रूस का सम्राट होता है, बहुत बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, रूस में, रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ था? तो इसका आंसर होगा अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। लाल सेना का गठन किसने किया था? तो ट्रॉट्स्की ने किया था, ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, दास कैपिटल किसकी रचना है? तो दास कैपिटल कार्ल मार्क्स का ही रचना है, ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? तो लेनिन की मृत्यु उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी, बहुत बार पूछा जा चुका है। यूरोपियन समाजवादी कौन नहीं था? तो यूरोपियन समाजवादी आपका कार्ल मार्क्स नहीं था। अगला क्वेश्चन, अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? तो अप्रैल थीसिस लेनिन ने तैयार की थी। अगला क्वेश्चन है, सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह की बोल्शेविक क्रांति के नेतृत्व किसने किया था? तो लेनिन ने किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मदर मदर, मदर उपन्यास के लेखक कौन थे? तो बस गोर्की ने, गोर्की, ये गोर्की जो थे मदर उपन्यास के लेखक थे। अगला क्वेश्चन है, चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? तो ब्रिटेन में हुआ था चार्टिस्ट आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, लेनिन ने ब्रेस्टली, ब्रेस्टलिटोवस्क की संधि 1918 ईस्वी में किस राष्ट्र के साथ की थी? तो जर्मनी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम इंटरनेशनल की बैठक हुई थी कब, कहाँ हुई थी? तो लंदन में हुई थी। अगला क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों 1818 ईस्वी में हुई थी कार्ल मार्क्स के जन्म। अगला क्वेश्चन है, प्रथम इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, समाजवाद शब्द का प्रयोग पहली बार किस वर्ष किया गया? तो अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में कोई की गई थी। अगला क्वेश्चन, लेनिन ने नई आर्थिक नीति, नई आर्थिक नीति किस वर्ष लागू की थी? तो 1921 ईस्वी में लागू की थी। अगला क्वेश्चन है, कंप्यू-, कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रशासन, प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो 1848 ईस्वी में हुआ था। अक्टूबर 1917 की रूसी क्रांति के बाद स्थापित सरकार का प्रधान कौन था? तो लेनिन था। अगला क्वेश्चन है, काम के अधिकार को संवैधानिक अधिकार का रूप सबसे पहले कहाँ मिला था? तो सोवियत संघ में मिला था। अगला क्वेश्चन है, विश्व में समाजवादी साम्यवादी शासन का की स्थापना प्रथम, सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो रूस में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, समाजवादियों की बाइबल किसे कहा जाता है? तो दास कैपिटल को समाजवादियों के बाइबल कहा जाता है। समाजवादी दर्शन किस पर बल देता है? तो आर्थिक सम, आर्थिक समानता पर बल देता है। चेका, चेका क्या था? तो चेका एक पुलिस का दास्ता था, पुलिस दास्ता था। अगला है, फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता कौन थे? तो सेठ साइमन थे। कौन थे? सेठ साइमन। अगला है, वीन, वीन स्वायल, वीन स्वायल उपन्यास के लेखक कौन थे? तो इवान तुर्गनेव था, इवान तुर्गनेव थे। अगला क्वेश्चन है, 1917 की पहली रूसी क्रांति को किस नाम से जाना जाता है? तो अक्टूबर की क्रांति के नाम से जाना जाता है, बहुत बार पूछा है। रासपु-, रासपुटिन कौन था? तो रासपुटिन एक भ्रष्ट पादरी था। अगला क्वेश्चन है, रूस का पहला समाजवादी कौन था? तो आपका प्लेखनेव जो था रूस का पहला समाजवादी था। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसे माना जाता है? तो कार्ल मार्क्स को माना जाता है, बहुत बार पूछा जा चुका है।
रूस में नई आर्थिक नीति का शुरुआत किसने की थी? तो लेनिन ने की थी, बहुत बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किया था, किसने किया था? तो लेनिन ने किया था। अगला क्वेश्चन है, कम्युनिस्ट कम्युनिटर्न कम्युनिटर्न की स्थापना के उद्देश्य क्या था? तो क्रांति का प्रचार करना। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो एक मई को मनाई जाती है, यानी एक मई याद रखिएगा, पहली मई लिखा है, यानी एक मई को मनाई जाती है, ठीक है, मजदूर दिवस। अगला है, कोलखोज की योजना किसने आरंभ की थी? तो स्टालिन ने की थी। अगला क्वेश्चन है, कोलखोज की योजना, ये तो हो गया। अगला है, 1917 की शुरुआत क्रांति के समय किस जार किस जार का शासन था? तो किस जार का शासन था? तो जार निकोलस द्वितीय का शासन था। अगला है, 1917 की रूसी क्रांति का तत्कालिक कारण क्या था? तो प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय। तो चलिए, ये लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ हमने चौवालीस क्वेश्चन इस सेकंड चैप्टर में कराया। आप इस चौवालीसों को तैयार करके जाते हैं तो आपका एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है।